हाय फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है कि मैं स्टडी रिलेटेड video बनाता हूँ, लेकिन आज मैं कुछ नया आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। जैसे कल मैं रिलायंस गया था, वहाँ से मुझे एक नया फ्रूट मिला जो कि ओडिशा में काफ़ी रेयर है और इसका जो नेटिव प्लेस है ये जनरली कोरिया और चाइना में पाया जाता है और उसका नाम आपको शायद पता होगा, आप में से कितने इसको ट्राई कर चुके होंगे। तो इसका इंग्लिश नेम जो है canary melon है और इसको sun melon या सन ज्वेल मेलन भी बोला जाता है और हिंदी में आप लोग इसे सरदा भी बोलते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ शेयर करने वाला हूँ, जैसे कि इसका कुछ बेनिफिट्स, health benefits, और हम उसको देखेंगे काट कर कैसा लगता है इसका टेस्ट। सो ये हमारा फर्स्ट टाइम है, तो मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करने वाला हूँ कि कैसा लगता है, क्योंकि ना ये उड़ीसा में रेयर फ्रूट है। तो चलिए देखते हैं इसको काट कर इसका टेस्ट कैसा है। तो जो मेरा फ्रेंड है वो इसको काटेगा, देखते हैं इसको टेस्ट करके कैसा लगता है और उसका हेल्थ बेनिफिट भी मैं आपको बताऊंगा। ये फ्रूट का हर पार्ट एडिबल है, सब पार्ट हम इसको खा सकते हैं, लेकिन इसको छिलके भी खाते हैं, इसका सीड को भी कोई कोई खाते हैं, लेकिन इसका जो ये जनरली मतलब आप लोग को ये समर के टाइम में ज़्यादा मिलता है। इसका वाटर कंटेंट बहुत ज़्यादा है। और ये जो फ्रूट है वो देखिए कैसा उसका सीड अंदर है और इसका कलर थोड़ा लाइट कलर का है अंदर का। सो ये बेसिकली ये एक क्रॉस है किसका, कुकुम्बर और हनी ड्यू का। तो देखते हैं उसका टेस्ट कैसा लगता है। और ये इसमें ज़्यादातर विटामिन ए और सी पाया जाता है और इसमें एक लाइकोपिन नामक एक तत्व मिलती है। ये rich, it is rich in lycopene. इसका काम क्या है ना, व्हिच रिड्यूसेस कार्डियोवास्कुलर डिजीज। जो हार्ट डिजीज होता है ये उसको रिड्यूस करता है। और एक तत्व मिलता है जिसका नाम है विटामिन बी सिक्स, और वो जो विटामिन बी सिक्स है उसका काम है कि ये मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करता है, बॉडी का मेटाबॉलिज्म मेंटेन करता है और क्या ना ये डायबिटीज को रिड्यूस करता है। देखिए इसका सीड है, ये जो येलो कलर का
It is very much similar to cucumber.
Cucumber,
The those seeds are very much similar.
Okay. तो कहीं पे मैंने देखा कि इसका सीड को भी कोई कोई मतलब सुखा के खाते हैं और ये डायबिटीज और ओबेसिटी को भी रिड्यूस करता है। ये सब उसका हेल्थ बेनिफिट है। आ, हमने तो ये पहली बार ट्राई हम कर रहे हैं, देखते हैं ये कैसा लगता है टेस्ट में।
It is slightly orange in uh, towards inside.
ओके, उसको बीच में से काटो, बीच में से काटो। हाँ, हमको, हम पहली बार काट रहे हैं तो थोड़ा, आ, पता नहीं कैसे काटते हैं। देखते हैं इसको छील के देखते हैं टेस्ट कैसा है। फ्रेंड्स, आप लोगों में से कितने लोग होंगे जो इसको ट्राई कर चुके होंगे और कैसा लगा आप comment में शेयर कर सकते हैं, इसका टेस्ट कैसा है। हम तो पहली बार आज इसको ट्राई कर रहे हैं।
ଇଆଡ଼େ ସ୍ପିଡ଼ କରିଦେବ ହେଲା। ପିଲରଟା ଥିଲା ପରା।
ओके, ज़्यादा पील करने का ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा पील कीजिए, उसके बाद हम इसको टेस्ट करेंगे कैसा लग रहा है। कोई, कहीं मैंने पढ़ा था कि इसका पूरा पार्ट को भी खाते हैं। हम थोड़ा पील करके देखेंगे, वन पीस को पील करके देखेंगे कैसा लग रहा है। और ये इसमें बहुत ही ज़्यादा वाटर कंटेंट है, तो ये समर सीजन में आपको खाने को अच्छा लगेगा, क्योंकि ये हमारे बॉडी को सफिशिएंट अमाउंट में वाटर देगा, रिहाइड्रेट करेगा बॉडी को। देखते हैं फ्रेंड्स इसका टेस्ट कैसा है। एक पीस को काट के छोटा छोटा करके काटो, देखते हैं। मैं सोचा कि इस तरह का video भी अपने स्टूडेंट लोगों के साथ शेयर करूं, ताकि एज ए बायोलॉजी टीचर उन, उन लोगों के साथ भी कुछ fruits के या कुछ वेजिटेबल्स के बेनिफिट्स को भी शेयर करूं। देखते हैं उसका टेस्ट कैसा है, देखते हैं उसका taste. Okay, you take one. इसका थोड़ा मिक्स्ड फ्लेवर जैसा है, ऐसा ज़्यादा मतलब कोई भी फ्लेवर ज़्यादा नहीं है, बबल गम टाइप का लग रहा है, लाइट, अ, टेस्ट है।
ओके, हाँ, टेस्ट कैसा है?
ये कुकुम्बर की जरा लग रहा है और ये स्लाइट थोड़ा सा मीठा इसका टेक्सचर है।
हाँ।
एंड इसको अगर हम ब्लैक सॉल्ट के साथ खाएंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा।
ओके गाइज, आप लोग भी इसको टेस्ट करें और आपको कैसा टेस्ट लगा comment बॉक्स में आप, अ, लिख सकते हैं कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। तो, अ, आशा करते हैं कि ये video आपको फ़ायदेमंद रहेगा और मिलते हैं नेक्स्ट video में और कुछ नए fruits के साथ, और उसके health benefits भी आपको, आ, हम नेक्स्ट video में दिखाएंगे। Okay, till then bye bye. और आपको ये video अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.